मुख बंद रख अपना एक शब्द और नहीं बोलना चले जा यहां से रेकल जा गुस्से में ऐसा कहने वाली मेरी मा है और पास में जो चुपचाप खड़े हैं वो मेरे पापा है और शादी का जोड़ा पहन कर जो खड़ी है वो मेरी मंगेतर है और ये दोनों उसके माबाप हैं आखिर में मैं बाहर आ रहा हूँ अक्सर मेरे पापा को गुस्सा आता है लेकिन फिर भी मैं हर हफ़ते एक घर आता रहता हूँ लेकिन पहली बार मेरी माँ को गुस्सा आया और उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया और ये सब कैसे हुआ जानना है आपको यह मेरे पापा जो मुझे स्कूल रॉप करने के लिए नहीं जा रहे हैं बलकि अपने साथ मुझे स्कूल लेकर जा रहे हैं हमारे मैथ्स टीचर सारे स्टूड़न्स को पनिश्मेंट दे रहे थे सिर्फ मुझे ही उन्होंने क्लासरूम में बठा कर रखा ये सब क्या है मधुजी इन सब को पनिश्मेंट दे रहे हैं सिर्फ मेरा बेटा क्लास में है दर असल वो आपका बेटा है ना इसलिए मैंने ये क्या सर आप खुद खड़े हो गए कहा था ना मेरा बेटा इसलिए पनिश्मेंट नहीं दी अब उसकी पनिश्मेंट मैं भर रहा हूँ इसलिए उस दिन से मेरे पापा और सब लोगों ने मिलकर मेरे साथ 2020 मैच खिलना शुरू कर दिया एक बात इनको समझ में नहीं आती कि वो लोग कितनी भी जोरदार बैटिंग क्यों ना कर ले लेकिन मुझसे नहीं जीत सकते पर एक जगा हमेशा मेरी हार ही हुई मेरे पापा के एक दोस्त हैं जो विशा का पतनम में रहते हैं पापा ने उनकी बेटी को हमारे घर में रख लिया मेरी जगा के साथ-साथ पापा के दिल में भी इसने अपनी जगा बना ली यह फोटो में जो हैं वो मेरी दादी मा हैं और पापा के दोस्त ने दादी के नाम पर ही अपनी बेटी का नाम रख लिया देखा न, मा की फोटो को कैसे परणाम कर रही है बेटी मेरी मा की emotional expression से पता चल गया कि अब इस घर में मेरी क्या हालत होने वाली है इनका नाम सदानंद है पापा के दोस्तों में यही एक हैं जो पापा को ओए रे बे करके बुलाते हैं इतने अच्छे फ्रेंड्स हैं वो दो ठीक है लेकिन घर के पास का स्कूल छोड़कर अपनी बेटी का दाखिला हमारे स्कूल में करवाया और बता तेरा बेटा कैसा है पता नहीं है मेरे बेटी का क्या होने वाला है यह मेरे दादा जी की पाँच एकड़ जमीन है जिस उन्होंने बहुत मेहनत से बनाया वो हमेशा कहते थे कि हर इंसान को खेती बाड़ी जरूर करनी चाहिए अरे भाईया इस बार तो फसल बहुत अच्छी हुई है और एक एक एकड़ में एक लाग के हिसाब से मुनाफावा है यह सुनने के बाद मेरे दिल में मैंने एक बात की गाट बान ली थी कि अगर लाइफ में मैं कुछ करूंगा तो खेती ही करूंगा सुधागर खड़ा हो जा तू बड़े होकर क्या बनेगा दॉक्तर बनूंगा टीचर बनूंगी सर पुलिस है विश्नो खड़े हो जाओ तू बड़े होकर क्या बनेगा मैं खेती बारी करके अच्छा किसान बनोंगा सर ये जवाब सुनकर मेरे पापा एकदम शौक हो गए बेटा मैंने ये क्या सुना कि तु खेती बारी करना चाहता है ऐसा नहीं बोलते अगली बार कोई पूछे ना तो कहना कि मैं अच्छे से पढ़ लिखके अच्छी नौकरी करना चाहता हूँ इसके बाद मैंने अपनी मा को दादा जी की कही हुई बात कही कि हम किसी और जगा नौकरी करके अपने ही पैसे से अपना अनाज क्यों खरीदें हमें अपना अनाज खुदी हुगाना चाहिए ये जवाब सुनने के बाद मेरी मा ने मुझे सिर्फ खाना खिलाया ना कोई सवाल किया ना कोई बात कही एई देखो इचे कितना मन लगा कर पड़ रही है और एक तुम लोग हो गदे की तरह बस खाते ही रहते हो एविश्नू खड़े हो जा सरोजनी देवी की मा का नाम क्या है एक नमबर का गदा कुछ नहीं आता है मुझ अड़का कर खड़ा हो जाता है बस सुभाश तु भी खड़ा हो जा तू भी इसके साथ रह रहकर एक दम ठीट हो गया है अब बेटा वेदा तुम बताओ उनकी मा का नाम है बारदा सुंदरी देवी गर्ड जरा इन सब के कान के नीचे लगाओ तो एक बात आप सब लोग ध्यान दें कि जब मैं थर्ट क्लास में था तब वो फर्स क्लास में थी अब ही मैं फिप्थ क्लास में हूँ और वो भी फिप्थ क्लास में ही है अब तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि उसे मेरे उपर कितना विश्वास है मज़ा आ गया मज़ा आ गया ऐसा कहने से अच्छा लगा हाँ तो भी उंगली डाल के देख बहुत मज़ा आया अमा चाचा जी और इस तरह में उसके थपड का बदला लेता था और फिर पापा का मुझे मारना मुझे इन सब की आदत दो देखना पापा तुमों लोगाने मरी बागली दोड़ते हाँ मेरी बोटल बाप सगर आको पुलीग वालाया जायन कśniejरत घाल बिन्म मेरी बोटल ऑप चैहे सम्झा का मेरी बोटल उपच ऎर सम्दों का किसे मरील मोथल तोडीथी? तुम्हें लोगों मेंसे किसे मरील मोथल तोडीथी? अहा? है? अइसे सक्कल बनाके तिकेज़ेदे मैं डरजोंगे क्या? मून तोड़तूगा? हेई चुपां! हाँ? अपैजी दोटेंगे मेरी! हाँ? चोड़ूगा नै! प tätäस्ट का फट बखने पटने तुम लुग मिट्टी में इन मिलियाओ अप्रय अज गल्मेस अब मुझे दरू की फोदल काहां चे मिलेंगी आज अज वर्मेंट ओली तुम पूदी दारू की मिलेंगी आज अच और दोका है अज डारू की भूद निदिघकार अज करना यहां पर मैं सब समाल लूँगा ठीक है चल अब जल्दी जाओ बाई विश्णू माफ किजीगा शेकर जी आप न्याय और अन्याय की परिभाशा सिखाते हैं और हम आप से ही सवाल कर रहे हैं यह हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है पर गाउं की इज़त का सवाल है आपका बेटा सदा नंजी की बेटी को भगा कर ले गया है ऐसा इन लड़कों ने आरोप लगाया है इसमें आरोप क्या लगाना यह सच है यह जिससे शादी करवा रहे थे वो उसे पसंद नहीं था वो और मेरा दोस आपस में प्यार करते थे इसलिए मैंने उन दोनों को भगाया दोनों ने शादी कर लिए और खुशी-खुशी हैदरवाद में रह रहे है अब इसके लिए पंचार बठाने की क्या ज़रूरत है देखाने तेरे बेटे ने कितनी आसानी से बोल दिया पर तेरी समझ में नहीं आएगा अगर तेरी एक बेटी होती और उसकी शादी में ऐसा होता तो पता चलता पर तुझे वो मौका नहीं मिला तेरी ही वज़े से मेरी बेटी की मुलाकाती से होई उसकी वज़े से दोनों की दोस्ती होई और आज मेरी बेटी घर छोड़कर भाग गई एक लड़की जब अपने बाप का घर छोड़कर जाती है तब वो अपने साथ अपने घर की इज़त लेकर जाती है लेकिन इस तरह कोई लड़की शादी के मंदब से उठकर भागती है तो अपने खांदान के इज़ट मिट्टी में मिला देती है आज के बाद से हमारी दोस्तिया मेरी बेटी दोना खत्म हो गए अगर तुम लोग मेरे हाथ लग जाते ना तो जिन्दा नहीं बच्चते अब हाथ लगते तब ना तुम लोग तो ढूंड़ी नहीं पाए अभी भी मौका है तुमारे पास सामनी खड़े हैं हम लोग यह गलती मेरे बेटी ची हुई और मेरा दोस्त भी मुझसे दोस्ती तोड़ कर चला गया अगर आप लोगों को भी ऐसा ही लगता है तो माफी मांगता हूँ यह गलती तोने की टिकषशं मांगे और पूरे गावा के सब्सक्राइ Вिए यह गलती किया मुझे तो मांगली चाहिए और मैंने किया वह कोई गलटी नहीं है इसलिए माफी तो उन्हें मांगना पड़ेगा न इसके लिए पैसा दोनों है उनके पास यही तो चाहिए होता है कर लेकर वहिषा कर ले तो जिन्दाजी बर लोना पड़त समा क्ने को अच्छा कहा लगा कि मैंने मदद की उस की जगा तू होता तो तेरी कभी नहीं कर वाता मतलब तू मिывать नहीं है गया दोस्त है रे लेकिन प्यार करने के तरह ओकार नहीं कमेरे सामने तेरे दोस्त हो तेरा बाप हो या कोई यहीं पर तुझे जो अच्छा लगता है यह हमारा गैस्ट हौस है पापा जब भी मुझे घर से निकालते मैं यहीं पर आकर रहता हूं और मेरे पापा के बाद ही यहां आ सकता हूं क्या और नहीं तो क्यों आएगा यहां और एक वो है जिसे हमने जनम दिया है कभी भी नहीं आती है वो यहां जरा सा भी अटाश्मेंट नहीं है हमसे और अगर कभी आ भी गई तो यही रट लगाए रखती है मुझे जाना है जाना है मुझे जाना ह है बस इतना लाड़ करते हैं तिरे बापा उसे एक बार वहां देखिए सब समझा जाएगा कहां आंटी जी कॉफी हां ला रही हूं बेका ला रही हूं मा कॉफी वहां है जाके खुद ले ले लिए बेका तुम्हें उपमा पसंद ना इसलिए बनाया है थांक्यू और मेरे ल ले ले बहुत अच्छा बनाया आंटी बेटा जड़ा दिखाओ तुम्हारे अंकल ओपस के लिए निकल रहे हैं तो वह तुम्हें कॉलेज में छोड़ देंगे ठीक है तुम आराम से खाओ बेटा खाने के बाद निकलेंगे मैं वेट करता हूं तब तर आराम से खालो हम य बहला वो हमारे घर में क्यों आएगी यह देख जरूर तेरी मम्मी का फोन होगा पूछेगी की मेरे बेटे को खाना खिलाया या नहीं मैं जाकर अभी बात करते हैं अब जल्दी से बता दे सच सच बताना क्या सच में जगणा करके आया तू अरे तेरी उमर में सब ऐसा ही क इसकी बेटी को बगा कर ले जा तुमारी शानी कर वा दूब अच्छा यहां पर बोल दिया सो बोल दिया लेकिन अगर यह बात पापा के कान तक पहुंची न कि ऐसा आपने बोला और मैंने सुना है तो हम दोनों को जिन्दागार देंगे इतना प्यार करते हैं पापा उसस है जिस तरह कॉलेज के बाहर पानी पूरी का ठिला लगाना असान है उसी तरह मुझे यहां एडमिशन मिला है क्या है लगता है कुछ पूछने आई हो अब चुप क्यों खड़ी हो कुछ पता है अंकल जी कितने दुखी है सुना है सब के सामने उन्होंने माफी मांगी तेर तकलीफ क्या है मेरे पापा को तकलीफ हुई यह या उसके पापा को तकलीफ हुई दोनों को लड़की चली गए इसलिए उसके पापा को और तू अपने पापा की बात नहीं मानता है इसलिए तेरे पापा को छोड़ ना तु मेरे पापा की फिकर क्यों करती है और रही बा करना मत्तम अपना सिर्फ होना है तूने पूछा इसले बताया अगर ऐसी सिच्वेशन तेरे साथ आई ना तो तू भी खुछी से भाग जाना पूरी बात सुन देजा जो हमारे दिल के करीब होता है ना वो साथ रहे तब ही हम कुछ रहते हैं मैंने तो उनकी हेल्प किया पूरा एपिसोड इसको चिपका दिया इसको और मेरे पापा को ऐसे ही समझाना पड़ता है क्या है एक काम कर यह डबिंग सीरियल देखना बंद कर दे भाल तू बात मत कर चल क्लास चलते हैं आगया होगा वो कुद मॉर्निंग स्टुदेंट्स आज आप लोगे क्लास में इसलिए आया हूँ कि कि आप लोगों को यह बता सकूँ क्या बात है अज तुम लोग इस क्लास में कैसे अपनी क्लास भूल गया हो क्या कहें भी भूज जाते हो मूठा के सर यह कंबाइंड क्लास है क्या है ठीक आओ आओ थोड़ा पढ़ाई लिकाई को भी ध्यान दिया कर स्टुडेंट्स तुम में से होम साइंस के स्टुडेंट्स कितने हैं ओके ओके अगले चार महीनों में तुम्हारा कॉर्स कंप्लीट हो जाएगा और दो महीनों के बाद तुम्हें एक रिमोट एरिया में जाना होगा जहां गल्स एजुकेशन पर एक प्रजेक्ट तैयार क होगा that's very important उसके भी तुम्हें मार्क्स मिलेंगे okay all the best और सुनो तुम चारो लोग बीना नागा कॉल ले जाना अगर एटेंडेंडेंस कम हुए न तो तुम्हारे माब आपसे कॉंफरेंस कॉल कर वाऊंगा वेवकू कहीं के यह हम लोगों से कुछ जादा ही एक्सपेक्ट कर जब यह कोई फाल्टो काम करने जाता हूं यहीं करता हूं डिस्टेंब मत कर अब है इसे क्या हो गया अब अचानक से गिर पड़ा पता नहीं क्या हुआ इसे पहले अहां सर ऑटो मिटाल के लिए जाते हैं आटो में कैसे लेके जाओगे औरे चलो जलो इसकी क्या सब्सक्रादे सर हमारे पास डॉक्टर को दे रहें के पैसे नहीं है सर अठे पैसे मैं देता हूं न बस इतना द्यान अब जिए इसे कुछ रोना नहीं चाहिए नहीं तो मेरा नाम बता होगा और जो खुली बदने अब देख में चलो जल्दी करों हाँ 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 जल्दी निखेजा अब देख में जापर कराया ना हो हलो अब तो आप लोग डॉक्टर करने लगें कितने कमर्शियल हो आप लोग क्या था यह तो मेरा ओप्रेशन ही कर रहा है अरे तो बोलना चाहिए था ना क्या आक्टिंग कर रहा है कैसे बोल देता आक्टिंग कर रहा था कहीं गुस्ते में सब्सक्राइब निकलते हैं यह से सर सर आपका दसेशार का बिल बना है अच्छा बेटा मैं को छोड़कर आपता हूं मा अरे बेटा कहां चला गया था अच्छा ये ले केक खाले कि मैं अच्छा तो कम से कम जल्दी आ जाता केक लाने के लिए तेरे पापा को जाना पड़ा ची जल्दी आने बोला तो मुझे लगा तेरा मुझे पर प्यार आया होगा केक के लिए बुला रही थी अच्छा एक बात की तरह और इसे महरानी की तरह रखा जा रहा है बच्पन से बहुत जेल चुका हूं लेकिन आप और नहीं मुझसे ये बिल्कुल नहीं सहन होगा मुझे मेरा हिस्सा चाहिए दादा जी की जमीन में मेरा हिस्सा कर दो मैं अब एक मिनट भी नहीं रहूंगा अब तो एक पल भ हमेशा कहता है कि मुझे महरानी की तरह रखते हैं और इसे नाकरों की तरह ट्रीट करते हैं हर रोज मैं ये सब नहीं सह सकती आंकल मैं यासे चली जाती हूं तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है वो जाएगा अब तक उसकी मां का मुझ दिखकर उसे माफ करता रहा ह हूं अगर उसे मरदान की दिखानी है तो तुछ पर नहीं बलकि पढ़ाई पर दिखाए अब आने वाले टेस्ट में अगर एक विमार्ग तुमसे किसी सब्जक्ट में ज्यादा लाकर दिखाए तो वो यहां महराजा की तरह रह सकता है नहीं तो उसकी मां जो कॉफी लाकर देती है और तुम्हें कॉलेज अग्डॉप करना वगर सब काम इसे करना पड़ेगा आइंदा ऐसे बाते करेगा तो दादा जी की जमीन क्या इस घर में भी कदम नहीं रखने दूगा साथ-शाथ परसिराम से कोई चैलेंज करता है उसके शादी करके जाने तक सारे काम तुझे ही करने पड़ेंगे अरे तेरे पापा को तेरे उपर कितना विश्वास है बहुत अच्छा ओफर दिया है तुझे वह एक्जाम में पेज के बाद पेज लिखती रहती है और तू देखता रहता है क्योंकि तेरा पढ़ाई से कोई संबन तो है नहीं है जिस तरह किसी अनपढ़ का भगवद गी अरे ऐसी बात नहीं है दोस्त चैलेंज करना गलत नहीं है लेकिन उसे कर दिया यह गलत है दोनों एक ही है ना मैं जा रहा हूं तू बैट गया है अरे अभी सोचने का टाइम नहीं है दो दिन के बाद एक्जाम है एक काम करते हैं क्रिश्चन पेपर कुछ चुरा क्या क्या हुआ मेरे बाई जब भी कुछ सीक्रेट प्लैन बनाना हो तो ऐसे ही बात करनी चाहिए क्रिकेट देखता है न तू क्रिकेटर्स गेम प्लैन करते हैं तो ऐसे ही बात करते हैं तो यही है हमारा प्लैन मगर वो क्वेश्चन पेपर क्यों चुराएगा क्योंकि वो हमार सब्जेक्ट्स में इसके मार्क्स अच्छे आएंगे इसकी प्रॉब्लम जूर हो जाएगी यह चैलेंज चीज जाएगा कुछ भी करके मुझे इसमें से निकाला इसलिए तो हम सब जुके थे अब सब लोग सीधे हो सकते हो इसकाम के लिए all the best सब्सक्राइब करने इतना आसान होगा यह कभी नहीं सोचा था यह तो क्योशन पेपर लिखने से भी आसान है थैंक्स भाई चलो पाड़ी करते हैं पार्टी के क्या बात करता है अभी हम चाय भी नहीं पियेंगे देखते हैं आज की जंग में क्या होता है सुनो तुने हमारे विश्णु को चलेंज किया है ना अब तो तु गई काम से आप जाकर पता चलेगा कि कौन किसको मात देता है उधर देखो उसे देख रही हो ना तुझे हराने के लिए दिन राद कड़ी मेहनत करके सैनिकों की तरह पढ़ाई कर रहा है वो 15 सालों से वो जो घुलामी की जिल्दी की चीरा है उससे आसादी दिलाने के लिए आज हम सब एक हो गए है कल से युद प्रारंब होगा आफ्र थिस एक्जाम विष्णु इस कॉलेज का हीरो होगा तुबारे चलिंज का मुंत और जवाब देगा गेट एड़ी तो फेस हीम यू और ब्लड़ी अंकल क्यों मैंने जनगर्मन गाया क्या जो इतनी साइलेंट खड़ी हो डरो क्यों मैं यह एक्टिंग कर रहा है मत्रिक संफिंग इस रॉंग हालो क्या हुआ इतनी रात को कॉल किया तुन्हें क्या करूं मैं ठीक है ठीक है कर दूंगी क्या है यह क्या है सब्सक्राइब क्यों में पहले आंसर शीट होगे वह क्या है कि मेनद से पढ़ाया ना इसलिए डरा हुआ हूँ मैं थोड़ा नेक्स्ट क्रेशन तो वही अना ठीक है क्या थे असर के सब्सक्राइब करते डर्चे तो यह यह अन्सर ने लिखए गा तो अपर्च यह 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 देखना मार्क्स देखकर प्रिंस्पल सब्में में चला जाएगा और तु इस कॉलेज का हीरो बन जाएगा थैंक्स मेरे दोस्त तुने मेरे लिए कितना रिस्क लिया है कोई सुन लेगा आज रात को मिलेंगे तब डीटेल में बात करेंगे जाएगे तक जाएगे चलो जाएगे यह सब क्या है सर लिखने के बाद यहमें जिरो मक्स क्यों मिले क्यों बच्चों कैसे पढ़के पहुंचे तुम लोग डिग्री तक अरे आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे आप किसी चोर से बात कर रहे हों हमने ऐसा क्या किया है अरे तुम लोगों ने तो खुद ही मान लिया कि तुम लोग चोरी की तो मैंने कोशन पेपर ही चेंज कर दिया और तुम लोगों ने वही एंसर लिखे कम से कम चेक तो करना चाहिए था कितने ना समझ और बेवकूफ हो गढ़े कहीं के यह सब होने के बाद भी तुम लोगों को क्यों छोड़ रहा हो पता है अगर बाहा जाओगे ना तो तुम लोग सोसाइटी को खराब करोंगे आई बात समझ बें निकलो गढ़े कहीं के हां इदा रहा पता नहीं क्यों ऐसा लगता है यह प्लान तू नहीं बनाया होगे कॉल करके अपने पेरेंट्स को बुला तो प्लीज ऐसा मत कीजिएगा उनको पता चल गया तो वह मुझे चांसे मार देंगे सब्लीज निकल यहां से एक बात समझ में नहीं आई इनको पता कैसे चला यहीं पता नहीं कुछ तो गर्वड जरूर क्या रहे तू तो कह रहा था कि तेरा दोस्त कॉलिज का हीरो बन जाएगा यह अचानत बोल्टी के बंद हो गही तुम लोगों की अरे यह लोग तो बैचारे हैं वेस्चन पेपर चुडाया था यह प्रिंसिपल को पत चल गया होता है इसने कुछ एक्स्ट्रा करने के चक्कर में जरूर कुछ बेवकों की नहीं होगी है वैसे तुम्हारा प्लान काफी अच्छा था लेकिन हमारा उससे भी अच्छा था हेलो सुभा कौन बात करहा है मैं रूपा बोल रही हैं यह क्या तुम ने इस समय फून क्यों क्या है वह क्या है तुम्हारा हीड़ोईजम देखकल हीडोईजम लेकिन मैने आज कॉलेज में किसी को मारा तो नहीं अरे वो जिस तरह तुमने मेरे सैली को वार्निंग दी थी ना मुझे बहुत अच्छा लगा तब उसकी शकल ना देखने लाइक थी लेकिन तू तो उसकी फ्रेंड है ना उसे वार्निंग देने पर तू क्यों फूश हो रही है तू भी उसे पसंद और नोटीस की है तो मुझे चोरी-चोरी चुपके-चुपके देखेंगे अच्छा एक बात बताओ यह अचानक तुमने उसे वार्निंग क्यों दे दी हम बचपन से मुझे और विश्नो को बहुत टॉर्चर किया है उसने कल हमारा सारा इसाब चुकता हो जाएगा वो कैसे वेदा तो विश्नों से ज्यादा पढ़ाई करती है ना पढ़ने दे हमने क्वेश्चन पेपरी चुरा लिया है अच्छे सुनो आज़कर चल्दी आज़ना पौदों को पानी भी रालना है क्या हुआ तुझे क्या लगत है मैं तुझे से प्यार करती हूं शकल देखिया अपनी अच्छे लें उसने मुझे बेवकूफ बनाया है अब तो उसे हर हाल में जेल नहीं पड़ेगा हमें कुछ भी करके उसे सबक सिखाना चाहिए यह मुझे बस एक मौका दे देख उसे कैसे डर का एहसास कराता हूं तुझ इस बाद सीरिसली करना चाहता है ना अरे तेरी कसम यार मेरी कसम मत खाए तो फिर अभी मेरे घर चल अपने घर ले जाने के बजाए थोड़ा सा जहर लाके दे दे मुझे तेरे राक्षस बाप से तो कम कड़वा होगा जब पापा घर में होते हैं तो मैं घर जाता ही नहीं पापा बाहर है सुबह घर आएंगे अरे तो इतना दुख्यों के क्यों बोल रहा है चल घर चल के उसका गला दवा देते हैं आज उससे ऐसा सबग सिखाऊंगा कि तो देखता रह जाए गाई उस इसबल तो यह सेरी में रहता है नहीं है, फिर कार यहां क्यों पार कर रखी है, कुछ तो गर्बर है, यह मैं पता लगाऊंगा, तुम लोग ज़रा यही रुको ए, कहां जा रहा है तू? cleaned हम्यां तो यह सेटिंग चल रही है यहाँ पर, हॸ हे इधार ओ, burgяти क्या होँ देख, क्या हुआ क्या हुआ। नहीं है क्या है देख, क्या ह्य है, शही है ना वुवान सही चल रहा है न, अच्छा है तेरी तो हमारे देखने से क्या होगा मोबायल में शूट कर क्यों से दिखाएंगे तो मंचामाल भीलेगा तो बढ़ी हाचल निकाल चलती अच्छे अरे यार काम बन नहीं वाला था कि उसने लाइट बंद कर दी अब क्या करेंगे यार कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा क्या करें क्या क्या करें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा यार थोड़ी तो रेस्पेक्ट देनी चाहिए सीनियर्स को देखकर चल है क्या और एक तो अपने आपको बहुत शानी समाजती है क्या है सब कुछ तेरे पास पड़ाई खुक्सूरती टैलेंट सब कुछ तेरे पास बेड़ी की बत्ती बुजी हुई है आज वहीं बत्ती जलाने आया हुआ है मैं इतनी दिल से चिल्ला रोल को शकल बनाके देख रहे हैं तुझे चाहिए नहीं बलती सब्सक्राइब पता चलेगा तो मुझे मार डालेंगे यह हमारे सर पर तांडो करती है तेरे बाप की वज़ा से और चुप ता रहता है तो ने बहुत दुख होगा चुप जाना प्लीज प्लीज यार शांत तेरी बाप ने तेरी बाप और काम वाली और तुझे नौकर बना कर वख्का हुआ है कैसा रासा फर्मार गोड मॉनिंग अंकल क्या हुआ अंकल रात को यहीं सो गया था मैं चली आंटी मैं निकलता हूं क्यूं बिना खाए पिये जा रहा है मैं डोसा बना देती हूं तुखा के जा ठीक है आज़ा खाके जाना पड़ेगा गुद मॉर्निंग बेटा एक्जाम में क्या हुआ एक्जाम बहुत अची थी आंकल गुद आज पाध्या मेर्ट के सामने लोगों ने धना दिया हुआ है जिसकी बजा से ट्राफिक जाब हो गया है और लोगों को आने जाने में बहुत तकलीफ हो रही है क्या और एक जला अंची जळाने आया हुआ है है जब जाए बढ़ जालेका तो मुझे माँ डालेंगे पॉकष्या बचल सबाध्या कंदितार आता ए बस तेरा बाप हर समय है दराता है बश्क बश्क हमारे अलधी तू कितरा मता रखियो उसने है थे इंदर बता हो जां आयार that मिरत करे ला इ dug ला जा grieving नैर्ला向 रुप ими पेर संवारा 2 देश रहे ले फरेगा यार्ण आयार अच्छाल ना शिप होजा रहा है। कि अंकल ऐसी बात नहीं है दरसल हुआ यह था कि अप ऐसी बात नहीं है आइंदा घर के आत पास दिखाना तो हाथ पैर तोड़ दूगा बार-बार क्यों आउंगा आपका घर कोई और रखती हुआ को पता है अब तुम्हें क्या करना है नाम किया तेरा तुम्हें क्या करना अरे रोज तुझे इ候 विद्टर बटते देखता हूं किसके घर पर आये तुझे अंटल की योव लोक्त जाला दिन तक नहीं देनें बेटा वापस अपने घर जाओ तुम जाओ अपना काम करो नो टंकी करते हैं अंकल के घर पर आए गोंद लेकर चिपा की जाते हैं अंकल के घर पर अंच जो पीटर इसको अपनी बीवी को मार रहा हूं तू को अने पुछने वाला अई तो बीवी यह शक्त बोलने कभी हक नहीं है तुझे दो दो बच्चे होने के बावजूद भी अपनी वीवी को मार रहा है इंसान तो क्या तू तो जानवर के लाने के लाइक भी नहीं है तेरे बच्चे तुझे देख कर डर रहे हैं कितने सहमेवे हैं तुझे कुछ ख्याल भी है उनका एक बात याद रखना पीएगा तो घर जड़ेगा वहीं प्यार करेगा तो घर बसेगा शेकर भाई के बेटेने क्या अच्छी बात कहीं ना इसे समझाने का सही तरीका अपना है उसने अरे आरा चंदू कॉलेज नहीं आया उसने ट्रैफिक हवलदर को दस रुपे की रिश्वत दी थी वो उसे पकड़कर कोट मे अरे बाबरे इस फ्रस्ट्रेशन से रिलीफ चाहता हूं मैं कल अपने हीरो की फिल्म रिलीज हो रही है कैसे भी करके टिकट ले आना यार प्लीज भाई तेरे साथ पिक्चर देखेंगे तो हमारी रक्षा कौन करेगा तो एक काम कर अकेला जाकर देख ले हमें यही रहने दे प्लीज इस मामले में तेरा और मेरा कोई साथ नहीं चल जा अरे प्लीज यार चलो ना तुम लोग के बिना कभी पिक्चर देखा हूं क्या मैं तुझे जाना है तो जा चल निकल हम नहीं जाएंगे अरे तुम लोग तो चलो यार में जाएंगे मेरी बात ध्यान से सुन ले कल मैं मौर्निंग शो देखने जा रहा हूं जा ना कप्ड़े फार देते हैं यार किसी ओ थीटर में चलेंगे तुम लोगों को प्रिंस्पल साब बुला रहा है चलो वेट करने के लिए बुलो खाली तुम बैठा है वहां चल जा अब ऐसे क्या करें पारा भूल रहा है हमें बताने आया घूर ने चल जाना अच्छा इस बाद में बताता हूं एक बहुता है चल दूसरा आ जाता है बुलाने सिग्रेट देख पहां लेना भाई क्यों रहे पेरेंट्स को तो लेके आया नहीं और बुलाने पे नाटा कर रहा है और अब आया है तो मेरे सामने अकड के गोंग रहा है लगता बहुत चैर्बी चड़ गई है क्यों रहे कुछ बोलता जो नहीं इस चपल की वज़े से जब से पहनी है मेरे पाउं ही नहीं रूक रहा है इतना कमफर्ट है यह सर चाहिए तो आप भी ले सकते हैं सर आप की साइस की है यह तो मेरी चपल है स्वर्णा कॉल नहीं पताया ना वहीं से रात को दस मजे खरीदें अच्छा डिसकाउंट मिला है अरे जाना अहां ठीक है सर शॉप के बारे में तो अच्छे से पता चल गया होगा आपको आप चाहते हैं कि डिसकाउंट के बारे में किसी को पता ना च शॉप के अंदर रख लीजेगा कार भी अवर्ड कीजे तो अच्छा है वाकिंग इस बेटर बिफोर गोइंग तो शॉप नमस्ते सर है भगवान यह काँ फंस गया मैं सर हां टेस्ट अच्छा है आपका सूपर है भगवान ची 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 कर दो क्या तो कर दंस तू है भगवान गोन मैं कर दो 50 है मुझसे यहां कर आया हो प्लीस यहार मेरे हेल्प कर दे मैं वहाँ जाऊंगा तो मुझे टिकट नहीं मिलेगी यह फिलीप न 보고 मेने लिए अब कर और यह डिया त्वी प्लीज प्लीज तू जो बोलेगी नीट करूंगा प्लीज फ्लीज है थी कन लादे फैंक यू यह हीरो मेरा भी फेवरिट है यह फर्स शो नहीं देखूंगा तो मेरा दिमाग खराब हो जाएगा यह फ्लीज रे अरे क्या लड़की है यह दिमाग खराब करके रखती है मेरा विष्णू यह जाएगा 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 यह तो पवन कल्यान का इतना बड़ा फैन है मैं तेरे पास वरिती पर दूने मेरी तरफ बिल्कुल ध्यान ही दिया वैसे पिक्चर की कोई खास नहीं थी पिक्चर अच्छी हो या ना हो यह नहीं पता फर्स शोर थेटर में देखा दिल को कुशी मिली और इंजॉय किया फिल्मो फिल्म थे बताना पड़ता है यह सुषाल की है पता लगाना पड़ता है और मैं कितनी पसंद हुआ है अज तुझे घर से निकाल दूं इतनी पसंद है अरे भाबी यह नहीं वो निकाल देख अरे बिटा कैसी है तू इसे क्या हो गया मैंने कुछ पूछा और इसे जवाब भी नहीं दिया उसको ही पूछ यह अब यह काम भी करूं क्या दिन बर उसकी सेवा करता रहता हूं अब उसके दिल में क्या है वो भी मैं ही पता लगाऊं अंकल कैसे हो अरे भाबी क्या हो गया है इने मुझे कुछ नहीं पता उसी से पूछो आपसे तो पूछ करी गलती करी अरे विश्णु बेटा क्या बात है कई दिनों बाद आयो आज पीने का कोई प्रोग्राम बनाएं क्या बनाओ ना बाबाबा बहुत दिन हो गया चलो न मेरे साथ खेती में काम करता है पढ़ाई में ध्यानी नहीं लगता उसका कहता है खेती ही करेगा यह लोग ऐसा ही बोलते हैं उन्हें समझाना चाहिए समझे नमस्ते जी इस बार तुमने फॉर्म का एडवांस पैसा नहीं भेजा अरे आपके बेटे ने आपको कुछ नहीं बोला कुछ नहीं बोला उसने अरे आपका बेटा आकर बोला कि इस बार हम फॉर्म नहीं देंगे दो महिने बाद मेरी डिग्री कंप्रीट हो जाएगी उसके बाद खेती वाडी मैं देखूंगा बहुत ही कॉन्फिडेंस से बोल रहा था इसलिए मैं कुछ नहीं बोल पाय क्या बात है भाई सहाम आपने ऐसे अचानक बुला लिया हम लोगों को हरे कुछ नहीं दो महिने में विटी की डिग्री कंप्लीट हो जाएगी तो इसके रिष्टे की बात करने के लिए तुम लोगों ने कोई रिष्टा देख रखा है क्या अगर देखा है तो मुझे बता बीजे अरे भाई सहब यह आप कैसी बाते कर रहे हैं उसमें हमें क्या देखना दोनों साथ में बड़े हुए हैं तो विष्णू से अच्छा साथी कौन हो सकता है बहार रिष्टा रोने की क्या जरूरत है तुम लोगों ने कोई रिष्टा देखा है कि नहीं ये बात मैंन मतलब इससे अच्छा रिष्टा और कोई हो सकता है क्या आनन मुझे तो नहीं लगता कि इसमें कोई कमी है अरे ज्यादा ने एक आद ही बता दो शेखर साब का बेटा है क्याला कर मेरा नाम बदनाम कर रहा है लड़कियां भगा कर दोस्तों से शादी करवाने की आदत तो है लिए इसकी अब अगर कोई ऐसी बदकिस्मत लड़की मिल जाए जो इसके साथ भाग कर शादी करेगी तब ही इसकी शादी होगी देख लो तुम्हारे माबाप किस से तुम्हारे शादी की बात कर रहे हैं देखो बेहन जब इतनी छोटी ची थी तब इसे गोद में उठा कर लाया था इसे उठाने के साथ साथ इसके जिम्यदारी भी उठा रहा हूं इसकी शादी तुम मैं ही करूँगा तुम लोग बस शादी में आकर कन्यादान कर देना और आशिरवाद देना बस क्या बुरती हो बेटा जैसा आप ठीक समझें अंकल अगर तू कहे तो मैं इसकी शादी तुझसे करवाओंगी सर्फ बोल की तुझे इससे शादी करनी है मेरी बेटी है ना अगर ना कहेगी तब भी इसकी शादी तुझसे करवा दूँगी मैं रहने दो आउंटी पापा ने जो कहा वो ठीक है ये कहा मुझे पसंद है ये कब घर छोड़कर जाएगी यही इंतजार कर रहा हूँ मैं अब तक इसे छेला वही बहुत है अब इससे शादी करके जिन्दगी पर इसकी गुलामी करो यही चाहती हो आप अगर ऐसा तो ठीक है सिंदगी भर मैं तुझसे बात नहीं करूंगी हां हां लेकिन फिर भी मैं आपके घर पर आ तो सकता हूं अगर इससे शादी कर ली तो मैं अपने घर पर भी नहीं रह पाऊंगा संजबे न है क्या कहा रहा है मेरा विष्टू मेरा दंबा करकर सिर्फर बैठा लिया था न अब बीच delicacy नहीं पर ली बशाव राख जब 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 झाल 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 अरे यार मैंने तो दोई पी लेकिन तू इतनी क्यों पी रहा है लाइफ में फर्स टाइम पीने के लिए दिल कर रहा है क्या हो अरे आज मेरे पापा ने मुझे बहुत ही जलील किया है अब इसमें नई कौन सी बात है वही बोले जो मेरे बारे में सोचते हैं ये सब सुनने की मेरी आदत से हो गई है लेकिन मैं वही करूँगा जो मुझे अच्छा लगता है तुझे एक बात बोलू एक बेटा दुनिया में सबसे आदा अपने बाप को समझ सकता है फिर चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो बेटा ही उसके सबसे करीब होता है सच कहूं तो हमें अपने बाप के बारें बात ही नहीं करनी चाहिए उनकी उम्र ढ़ल रही है और अपनी चड़ रही है उन्हें हमारी हर बात गलत लगती है और हम उनकी बात को कुछ समझते ही नहीं बस यहीं प्राब्लम है क्व समझा नहीं लेकिन छे ही बोल रहा है तो दो ऑफियरी और भोल आईवी पर आकर बिर्याणी खा कर का नहीं है है वो क्या है ना मा ने घर पे मच्छी बनाई है तू आ रहा है क्या खाने जल्दी बता ओ तेरे घर पे अरे मेरे पापा शहर गए हुए है क्या बात है फिर तो पक्का विश्णू तेरे पापा हा मा आदत पड़ गई है मैं खुश हूं आप चिंता मत करो और जब तक वो यहां है मुझे उसे जहलना ही पड़ेगा और बार-बार उसका टॉपिक लेकर मेरे पास मताओ किसका टॉपिक बेटा पीकर आया है क्या आंटी इतने सालों में पहली बार सही पकड़ा हमेशा तुझे पहले देती हुँ ना इससे पहले पर उस दिया तो क्या हो गया पगली है मा सुनाई भी नहीं देता है ठीक से बेटा ये ले ये बिना काटे वाला टुक्रा बहुत अच्छा है मुझे पता है ले तो के हैं उस के साथ तुझे जाने के लिए काहा है लेकिन तुम कुछ नहीं कहा विश्णू आण्टी जी इस बार में किसी के समने गिर्गराने की कोई ज़रत नहीं है यह मेरा पोस्टनल मैटर है मैं खुद ही समझ लूँगी इसका जिक्रे किसी से मत कीजिएगा प्लीज ठीक है अरे अरे सुभाष यह इतना बहरत कर चली गई यह खाना छोड़ कर चला गया मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा मैंने कुछ गलत बात कहीं क्या मेरी किसमत आपको समझाओंगा तो वेरी जिन्दगी कम पढ़ जाएगी यह मचली बचा के रखना कल आके खा लोगा नमस्ते हम दो दिन रहा रहें थीख है आईए इधर यह कौन है रहे यह कॉलेज की लड़के आए बाई हमारे गाओं की लड़क्यों को पढ़ाने के लिए जागरू करने आईए नमस्ते आटी जी नमस्ते बेटा आपके घर में कितने लोग रहते हैं मैं मेरे फद्दी और मेरा बेटा और वो अंदर जो है वो कान है क्या बात है आटी क्या हुआ आप रोग क्यों रही हैं कौन है वो लड़की क्या बताऊं बेटी वो मेरी ही बेटी है जान है लेकिन लाश की तरह जी रही है और क्यों आटी गर के अंदर ही क्यों रहती है। उसका भी छटा महीना चल रहा है लिए और रहती हैं तो इस बात पर आप वो क्यों रहे हैं기도 उसका पधनी है क्या? शादी होती तो पधी होता ना ऐसे यंदेरे में बोज काटते हुए जिन्दगी जी रही है दुनिया से बचते बचाते इसका मतलब आप नहीं चानती कि उस बची का अपभाब कौन है आधी? वो कौन है ये तो हमें पता है लेकिन हम इसके लिए कुछ नहीं कर सकते बेटा और उसके खिलाफ बोलेंगे तामे माह डालेगा गाहवालों का पता चलेगा तो वो सब हमें इस गाहों से निकाल देंगे इसलिए अपनी जान और इसदद बचाने के लिए वो इसे गटगट के जी रही है जिसने यह सब किया है वो आराम से बाहर गुम रहा है और आप यहां बैठे आसू बाहर रही है ऐसे लोगों को तो मूत और जवाब देना चाहिए ताकि वो और किसी के साथ असा ना करें अरे चल निकल यहां से इनसाफ मांगो विरोध करो यह बोलकर मेरे घर की इज़त मिटी में मिलागी जाए यहां से बीवी के आसू और बेटी के भवशी के बारे में ना सोचकर शराब पीकर गटर में गिरना यही इज़त है तुम्हें एक नसियत देना चाहूंगी शराब तो घर को उज़ारती है और शराबी पूरे गाउं को एक बात याद अखना पीएगा तो घर उजड़ेगा वहीं प्यार करेगा तो घर बसेगा इस गाउं की सिचुएशन तो बहुत ज़्यादा खराब है हाँ यार मुझे तो बहुत डल लग रहा है तुने देखा न वहमें कैसे गूर रहा था वो तो गाउं का दबंग है उसका कोई विरूद नहीं कर सकता पता है अरे कोई कितना भी दबंग हो स्कूल के इन शराब के दुकान कैसे खोल सकते हैं यहां से निकलना ही हम सब के लिए अच्छा होगा भाई एक पक्की खबर है उस लड़की को गाउं के बारे में सब कुछ पता चल गया है उसका कुछ करना पड़ेगा भाई सपना है सच होदा तो अच्छा होथा लोग बहुत अच्छे हैं है लड़कियों तुम्हें घर में बैटकर खाना बनाना चाहिए यहां कर हमारा सिर्दर्द क्यों बढ़ा रही हो प्यार से कह रहा हूं हमारा गाउं छोड़कर चली जाओ यहां रहोगी न तो तुम पर खत्रा हो जाएगा मैं यहां बात कर रहा हूं तुम उदर क्या देख रही हो मेरा शक सही है वो कुछ ने कुछ प्रॉब्लम क्रियेट कर रहा है लेकिन तू क्या करेगा मारने का दिल कर रहा है विश्णू वो लोग दबंग है हम उनसे कैसे निप्टेंगे अध्या वर्व देख मैं तुझे आखरी बार दम जाना हूं अरे मार नहीं सब्सक्राइब देखो ना बाइब प्रोजेक्ट क्ये बिना घर जाने की बात कर रहा है उसका प्रोजेक्ट उसकी बर्जी तुझे क्यों तकलीफ हो रही है वाई तकलीफ नहीं फ्रेंडशिप है हमारा दोस्त गलती करता जा रहा है तो मैं कैसे देख सकता हूं अरे दोस्त गलत रास्ते पर जा रहा था उसे समझा wa मारकश बार कर सही रास्ते पर लाना चाहूं सकता है इतना मारने की क्या जरूरत है यह सामझाने का फंदा experiencedेशरा किया बात है आणटी क्या बता हूं बेटा तुम्हारे कहने पर मेरे पति ने गाउवालों से मदद मांगी तो सब गाउझ छोड़ने के लिए कह रहे हैं हमें कैसे इंसान हो तुम लोग उसका सामना करने की बजाए तुम इने ही काम छोड़ने के लिए कह रहे हो कि अन्याय से बन की बेटी की साथ नहीं बलकि पुरे गाउं के साथ हुआ है अगर उसे अप लोगों ऐसे ही छोड़ दिया ना तो आज जो इसके साथ हुआ है कल आपकी बेटीयों के साथ होगा वहर अकल रॉष्टी में जीना है या पिर रंधेरे में मरना है या आपको डिसाइड करना है अगर आज आप लोग हिम्माद दिखाएंगे तो खल इसकी जिंदगी बन जाएगी अब फैसला आपका है हम जान पर खेल कर भी इंसाफ लेंगे चलो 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 आज इसको ठोड़ेंगे नहीं है वह अब जाटको एचस प्सक्ते आज दो पहतु को ⁒ग ईचलो चलो आज लेकर आए आगा नेुक्त पहना फेमंगे तरपाद बात जो थिक पहना बेहता है एचलो पहना जदी कर केश्ट है जदी पहना जदी पहना जदी पहना ह। हमारी बात मानकर गावबालों ने उन दोनों की शादी करवा दी मैं बहुत खुश हूँ हमारा दिल जो कहता है अगर हम वो करें तो उस बात की खुशी ही कुछ और होती है बेटा बेटा अरे वो शादी की बार तो स्वेंग पर रेड़ी को पता चली तो फिर वो गाववालों को मार ने आया था लेकिन गाववालों ने जंग कर उसकी पिटाई की और वो गाव छोड़कर भाग गया आप लोग ना यहां सरा हुश्यारी से रहना हाँ विशनु विशनु हे इतनी रात को क्यों आई सुभा ना चाइचा सुभा सुभा पहल है पहले उसे उठा वेड़ा को तेज बुखार है अच्छा इसलिए ए वश्नु आपे विशनु आप क्यारे रे सुन वेडा को बुखार है जल्दी जा पिछले एक घंटे से इसका बुखार बढ़ता ही जा रहा है पास में अगर कोई होस्पिटल हो तो इसे ले जाओ सुनिये, सुनिये महरी जी आसपास में कोई डॉक्टर लेखे है यहाँ तो कोई मोई है, पास वाले गाउ में एक है को यहाँ डॉक्टर टॉकटर साहब madr मत एक क्या चाहिए तुझे आधि रात को क्यों कर रहा है क्या यह निथी की मंदरी का दर् credible कॉर्प आ रहा है तो आपको मेरे साथ पास से पर नहीं जाता हां से कभी कदम बाहर नहीं निकाले इतना फेमस डॉक्टर हूं और तुम मुझे करके बुला रहे हो है अरे जानवरों को डॉक्टर समझ रख़ा है क्या वैल्लीव है अपनी इस गाव में अर्भीन स्वामी आर्मपी अरे तेरे जैसे बहुत देखे हैं मै इसको बुखा रहे है इसको देखो तभी तो मैं सोच रहा थे थी अट्टी-कटी-मोटी ताजी को क्या हो गया है ज़र अपना हाथ दो तो एक सुबह एक शाम को देना इसे और हाँ खुद प्रामिंट समझ के मत खा जाना यह अलग तरह कर टैबलेट है चलो अब मैं निकलता हूँ सर एक बात पुछो यह बुखार आया कैसे अरे कुछ खास नहीं भी ले जाना मच्छर पानी इसलिए आ गया होगा तुम लोग तो भी नए आयो ना आदत नहीं है ना इसलिए फिर से तो नहीं आएगा ना हो सकता है फिर से आजाए मुझे क्या पता मैं कोई एंबीबीज डाक्टर तो हूँ नहीं मैं सिर्फ आर्मिन स्वामी हूँ अभी मुझे घर चोड़ो ठीक है कल सुबह चोड़ दे वो लड़की तुम्हारी लगती क्या है फ्रेंड है नहीं लवर है नहीं हो फ्रेंड नहीं है लवर नहीं तो फिर क्या है उन दोनों से भी ज्यादा दोनों से भी ज्यादा क्या जिम्मेदारी लगता है तुझे समझने की कोशिश करूंगा तो अर्विन स्वामी ऐसे ही मर जाएगा अच्छा मैं भी सोने जा रहा हूं तुम मुझे गषोड़ दो बडा ही अजीव आजमी है हुआ हुआstar कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो वेष्णू मैं दो दिन तुम्हे नहीं दीखी तो तुम यहां आ गए सब बुखार आया तो इतना डर गया थो क्या मैं तुम्हें इतनी पसंद हूं पसंद नहीं तुम जम्मेदारी हो और इससे जाधा पापा डाटेंगे ये डर है अगर ये बात पापा को पता चलेगी तो वो सोचेंगे तुम्हें बुखार मेरी वज़े से आया है वो बात नहीं है विश्णू रने दे पढ़ाई भी मुझे पसंद नहीं पापा की वज़ ए रूपा रात को तुम आई थी तो मैंने गलत समझा था इसलिए स्वारी है लगता है कोई चांस नहीं मिलने वाला है वो आई नहीं अभी उसका बुखार अभी भी कम नहीं हुआ वैन में ही बैठी है वो अमू अमू शुबह से कुछ खाया नहीं न लो यह टैबलेट खा लो बुखार कम हो जाएगा हुआ हुआ है खुले में सब कुछ करने का मज़ा ही अलग होता है हलो मैं यह सरदार के डावे पर हूँ आजा तुम लो क्या है ए विश्णू कल जिस वेंकट को मारने काटने के बाद कर रहा था न वो यहां पर अकेला बैठा हुआ है तु जल्दी से आजा उसे सबक सिखाते हैं काट डालेंगे उसको अचा तु वही रूख मैं अभी आता हूँ तु जल्दी से उसे बढ़ेंगे तो मजा रहा है जल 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 गालो तुझ जो ठाउ से ऑजिए उसे माहत टोधिक अलेकर टकने पर सिग्रेट क्यों बुझाया उसकी कोपड़ी मसती इसलिए आजु बाजु खेती और वीच में एक दम फ्लाट एश्ट्रे की तरह इसलिए उजा दिया वेदा इधरा न यह चाय लेकर जाओ और उन्हें देड़ो ठीक है जाओ दो बेटा नाम क्या तुम्हारा वीदा बहुत किस्मत वाली हो बेटी जो तुम इनकी छत्रशाय में पली बड़ी हो तुम्हारा बहुत ध्यान रखते हैं तुम्हारी शादी के लिए इतना अच्छा रिष्टा आया है तो भी कितनी शर्ते रख रहे हैं लड़का ऐसा होना चाहिए बोल रहे हैं हमारी तो सासे अटक गई हैं उनके यह रिष्टा होना भी राज योग की बात है क्या कहते हो उनको भी आश्चार यह हो रहा है कि शेकर जी के आश्ते रिष्टा आया है यही खासियत है इंकी यह देखो लड़की की फोटो तुम्हें पसंदे तो ऐसे बच्चे आजकल कहा मिलते हैं अरे आजकल की लड़किया तो शादी करके आती हैं और बाप से आशिरवाद ले लेती हैं माँ बाप की बातों की परवा कहा करती हैं इसको शेकर जी ने पाला पोसा है उनके संसकार का असर तो पड़ेगा ही अच्छा आप हम चलते हैं नमस्ते नमस्ते भाई साब आपके बेटे के लिए भी रिष्टा देखूं क्या क्या हो गया इनको क्यों बेटा मैंने तेरे रिष्टे की बात की तो तेरे पापा नाराज हो गए अरे आपको किसने घा पूछने के लिए मेरे बारे में बात करेंगे तो ऐसे ही जवाब मिलेंगे अब समझ में आ गया चलिए निकलिए यह बाप बेटेक जैसे ही जवाब दे रहें का कुछ नहीं हो सकता चलो चलो अ विश्नु विश्नु क्या है बस कॉलेज ना और वापस ले जाना बस इतना है कभी तो कलिती समझे कोफी के लिए पूछ लिया करो कितनी ठंड है ना रात को भी सर्दी कितनी ज्यादा थी ना कितने भी कंबल ओडलो सर्दी जाती ही नहीं है टी-शेट भी पहनी है स्वेटर भी पहना है फिर भी ठंड लग रही है क्या करूं मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है सच कहूं इतनी ठंड मैंने पहले कभी नही तुने मुझे ब्लडी ब्लेजर्स बोला था यूजलेश फेलो अरे यह धंडी है क्या था यूजलेश फेलो तु जानता इसकी कॉस्ट के सेवेंटी रुपीज लीटर दीना ससी बाथ ये पानी कैसे लिटर है सेवेंटी रुपीज अर इसके उबर किन्ने का प्राइस है 500 लवर्स हैं बात कर रहे हैं जाने दीजिए सर प्लीज अरे ये काय का लवर है बैचारी रड़की कब से इंतजार करके वाइटी थी कि लवर आएगा और कुछ प्यार की बाते करेगा लेकिन यह आके सेरदी लग रही है चदर चाहिए यह जाहिए वो चाहिए क्या यह कोई पुली स्टेशन है इसे लिए जाहिए फ्लीज और उबर दे हमारे गाउं को डर्टी विलेज भी जाने यह सर नादा में गल्टी से बोला होगा आई का लवर्स हो तो आपके लवर्स हो तो आपके लवर्स हो आपके लवर्स हो मैं कब देख रहा हूं कि आप दोनों एक मैं लवर्स को आप देये होने चाहिए आपके बोलने पर यह से चोड रहा हूं मैं सर आप से एक चोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी इक्छा इच्छा है कि आप लगों के साथ एक सेल्पी लोगम प्लीज मैं फ्लीज प्लीज ओँ सार मैं बेस्ट लबर्स के अवार्ड आप दोनों को देता हूं अरे सर आप अवार्ड में भी बोतल ही देंगे अजा सुबराम वेड़ी नाम का अवार्ड देगा तो सब लोग लेते हैं वा मैं दूंगा तो कोई ही लेगा अब बेटा तर एक सेकंड आप दोनों बेस्ट विश्णू उसने ऐसा क्यों बोला क्या बोला उससे ऐसा क्यों लगा कि हम दोने अगावास हैं वो पिया हुआ था और मैंने उससे बात की इसलिए उससे ऐसा लगा होगा विश्णू वो चिस तरह से कह रहा था उसकी बाते सुनकर है मुझे राल लग रहा था वो तो पिया है रे मुझे दो मिनट लड़की से बात करने है बाग लो जैसी बाते मत कर जब तक रिष्टा नहों जा एक उद्धा बोलना चेकर जी के यहां से रिष्टा आया है यह बड़ी बात है और ऐसे में कोई लड़की से बात करने को कहेगा तो आपके संस्कार पर सवाल ने आज कल के लड़के ऐसे ही हैं, रे सेखर जी की लड़की है, बात करने की कोई ज़रूद नहीं है, समझा बेटा, तुने देखा इसे, शादी की बात करते ही, कैसे मंदिर जाने लगी, पूजा करने लगी, घर पर अब तो खाना भी बनाती है ए, एक बात पूछो तुछ से, आप पूछो अच्छा, बेटा, ये बच्पन से ही तेरे साथ बड़ी हुई, तुम दोनों साथ में खिलते थे, वो तो है साथ में मिलकर पढ़ाई भी करते थे, अब ये शादी करके चली जाएगी, तो तुझे तकलीफ नहीं होगी मा तकलीफ तो हो रही है, पर क्या कर सकता हूँ बच्पन में जब में गिर जाता था तो आप लोग दवा लगाते थे लेकिन अभी आप लोगी चोट पहुँचा कर दवा लगाने की बात कर रहे हूँ ए, तो क्या चाहता है बेटा मा एक बात बताओं, मुझे बहुत डर लग रहा है अम्मू कहीं दस दिन में घर वापस ना आ जाए एक रिक्विस्ट है मा क्या? उससे विदा करते बख एक बात समझा देना क्या समझाना है? वापस ना आए शादी के बाद भी हम लोग को उसे जहलना पड़े तो ये तो बहुत ही तकलीफ की बात है तू भी ना वाप रे, भगवान भी तुझे नहीं सुधार सकते गधा कहीं का, बस खाता ही रहता है आज के बात से हमारी दोस्तियों मेरी बेती दोला खत्म हो गए एए, उस दिन जिस तरह तु मुझे पर गुस्ता होकर चला गया था उसके बाद तुझे माफी मांगने के हिम्वत नहीं हो रही है और तुझे बात करता भी कैसे, अभी तक दुख हो रहा है मुझे उस बात का मेरे बेटे ने यू किया, उसके लिए माफ कर देना यार उस दिन मेरी बेटी घर छोड़कर चली गई थी, इसलिए मैंने ऐसा कहा था आज मेरी बेटी बहुत खुश है इसलिए, मैं तुम्हारे पास आकर बैठाओं बदलते वक्त के साथ, इंसान भी बदल जाता है उस दिन मुझे इतना गुस्सा आया था कि तेरे बेटे को मार डालू लेकिन अब तेरे बेटे से मिलूँगा, तो उससे मा भी मांग लूँगा क्योंकि उसे उस दिन भी पता था और आज भी पता है, कि उसने सही किया है एक बाप होने के नाते, मैंने सिर्फ अपनी बेटी की शादी के बारे में सोचा लेकिन उसके भविश्य के बारे में नहीं सोचा मैं अपनी बेटी के लिए शायद इससे अच्छा रिष्टा नहीं ढून पाता एक बात तो सच है कि दो परिवार के मिलने से संबंध बनते हैं लेकिन दो लोग मिलते हैं तो जिंदिगी बनती है हम लोग सिर्फ संबंध के बारे में बात करते हैं पर जिंदिगी के बारे में भोल जाते हैं एक बात बता तेरा पती अभी भी पीता है क्या तेरे साथ मार पीट करता है क्या अरे पीकर मार पीट क्या उसने तो पीना ही छोड़ दिया अरे वा, उसने पीना छोड़ दिया है कहीं कोई जादू तो नहीं किया तोने उस पर अरे जादू टोना नहीं एक दिन जब वो मार रहा था ना तो आपके बेटे ने देखा फिर जो भी किया आपके बेटे ने किया विश्नु बाबु ने उनको दो चाटे लगाए कि वो बात नहीं सुन रहे थे ना तो पहले समझाया फिर विश्नु बाबु को बहुत गुस्सा आ गया मुझे पहले बहुत दुख हुआ कि मेरे पती को आपके बेटे ने मारा है लेकिन फिर अना उन्होंने दो बात वो दी थी उसे सुनने के बाद मेरे पती ने तो पीनाई छोड़ दिया अभी बहुत अच्छे स रहता है आपके बेटे ने तो मेरा संसार बसा दिया अब मैं बहुत खुश हूँ इतना अच्छा काम करने के पास विष्ण बाबुने तो पुण्य कमा लिया लिखिन अशिरवाद के अलावा मैं तो उनको कुछ और दे नहीं सकती ना इतना चाहती हो कि विष्ण बाबु हमेशा खुश रहे हुआ और आप इस पर दोशा पर कहेंगे लिए बाइडियर स्टुडेंट्स कॉलेज हर स्टुडेंट के लिए एक सुनहरा और उत्तम समय होता है ऐसा पर जो कभी न भूला जा सके बस एकी बात कहूंगा जब आप लोग यहां से पास होके बाहरी दुनिया में कदम रखते हैं तो खुशी के साथ साथ कुछ यादे भी छोड़ जाते हैं जो हमें बहुत कम देती हैं हमें पता है कि अब आप लोग लोड़ कर वापस नहीं आएंगे हलाकि साथ में रहते हैं तो कभी लड़ते हैं छगड़ते हैं तब पता नहीं होता कि एक रोज हम लोग बिछड़ जाएंगे और जब बिछड़ते हैं तो हमें बहुत दुख होता है हमारी दिले इकिशा है कि आप जहां भी रहें खुश रहें और अपने जिन्दगी को सबारें मेरी तेरो शुख काम नहीं है प्रोग्राम में प्रिंस्पल ने अच्छा भाशन दिया यार अरे इतनी अच्छी बाते बोलके मुझे भी अच्चर हो रहा है इसके पास दिमाग नहीं है लेकिन बोला अच्छा है अच्छा मैं जागर से ड्रॉप करके आता है आज आखरी दिन ही वो शादी करके भी जा रही है अरे यार तो क्या आभी वो तेरी गुलामी परी जिन्दगे से अलग नहीं होगी क्या अरे इतने दिनों तक जब इसकी सेवा और गुलामी की है तो आखरी के दो-चार दिनों के लिए मैं अपना नम क्यों खराब करूँ लेकिन उसने कभी भी महमान की तरह बिएव नहीं किया मालखीन की तरह बिएव किया है लेकिन आप पता चलेगा कि कौन रहेगा और कौन जाएगा ठीक अजा उसे छोड़के आजा लेकिन जल्दी आना यहां बोल विष्णू जल्दी कौदे जाजा यहां जगणा हो रहा है अम्मू नीचे उतरो तुम यहीं से घर चली जाओ विष्णू जब तक तुम नहीं होगे मैं घर नहीं जाओंगे तू के छोड़ी बच्ची है कल तेरी शादी होगी तो जाना पड़ेगा ना के विष्णू अब क्या है मैं फिर से कह रहे हूं जब तक तुम नहीं आँकर नहीं जाओंगे यह इंतिजार करो विष्णू क्या हुआ किस ने मारा हम यहां बैठे हुए थे वो लोग आकर मारने लगे बस कहीं पर सब खतम कर दो उस दिन मेरे पापा ने माफी मांगी थी आज मैं माफी मांगता हूं जो हुआ वो सब भुला दो चल सुबू हॉस्पिटल चल अजा तू भी दो चार हाथा आजमाले फिर सबको हॉस्पिटल साथ ही में भीजेंगे हा मा बोलो मा अरे कहां है बेटा अब तक घर क्यों नहीं आया तू लास्टे है ना तो फ्रेंड्स लोग उने पाटी रखी है उनके साथ ही हूं क्यों रे कल उसकी शादी है उसे दुलहन बनना है तुझे कुछ याद भी रहता है या नहीं और आज तू अपने दोस्तों के अधाने आए अरे वो आज लास्टे है ना तो पार्टी और नहीं वो रास्ते में है आही रहे है है और को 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 तुझ पागल हो यह क्या तुझे घर जाने के लिए बोला था ना नहीं क्यों नहीं अभी तक मैंने भी कहा था ना कि जब तक तुम नहीं आओगे में घर नहीं जाओगे सब पागल यहीं बातें मत कर कितनी रात हो गई है तो तेरा यह सब करने का मतलब क्या आखिर चाहती कि यह तो मतलब का तो सवाहीं ना प्यचानते थी कि तुम सरुबा आखिर देखो ऐसी बाते मत करें, मेरे आखों में आसु आ रहे है, बारिश हो रही है, इसने पता नहीं चल रहा है हाँ बारिश हो रही है ला, तो तुम्हेरी कैसे पता चलेगा लेकर चल भी जाता, लेकर चल भी जाता, लेकर आने वाले खुद मेरे पापा है अगर तो चली जाएगी तो वो ये बर्दाश्ट नहीं कर पाएंगे अगर मैं चला गया तो उन्हें कुछ फर्थ नहीं पड़ेगा अगर तू चली गई तो मर जाएंगे वो तुझे जितना प्यार करते हैं ना वो उसके सामने हमारा प्यार बहुत चोटा है ये दो दिन जो भी होता है तो बस चुप चाप रहे हैं मेरी बात मान ले अच्छा आख चले गई थे तुम दोनों सुबा तुम्हारी शादी है कुछ याद रहता है या नहीं जाओ जल्दी सी कपड़े बदलो खाना भी खालो एई तुझे अलग से बनूं क्या जा कपड़े बदल हां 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 बोल भाई हां आ रहा हूं अरे ये लीजे कावल ले जी आप भी आ गए अब आप जैसे ही बाहर गई ना बच्चे तब ही आ गए थे ये लीजे कब तक मुझे इस तरह बेज़त करता रहेगा आज करता कहीं काफ मेरी किस पर खरापती जोचू मेरे घर में पैता हुआ क्या सर आप पुली सस्टेशन के कंपाउंड में इसको इसको आ इस से यहां लेकर नहीं आया बलकि मुझे यहां लेकर यहां अनिकंप मा इसे मारू पीटू कातू क्या करो मेरी समझ भी नहीं आра अरे डिगरी बच्चे समझ कर बार वाले ने इसे शराव बेने से मना किया लेकिन ये पहले लड़का है जो आधार काड़ दिखा के दारू पी रहा है इसे तो दो ते तुझे मार भी दूना तो गाउंवालों को कोई तकलीफ नहीं हो लागे तुम्हें पता था कि यह आपका बेटा है वरना इससे मैं खुद आकर घर छोड़के जाता माफ कीजिगा सर थैंक यू सर नमस्ते क्या बात है सर आज तक आपने इतनी इज़द किसी को नहीं दे फिर इनको कैसे दे तो क्यों पता नहीं है इस गाऊं में इनकी बहुत ज़ादा इज़त है हर गाऊंवाला इनके अच्छी तरीखे से जानता है उन्होंने हर किसी की बहुत मदद की है कितने सारे काम करवाए हैं इस गाऊं में तुम्हें पता नहीं ऐसे इंसान बड़ी मुश्मिल से मिलते हैं नमस्कार साहब सत्यवती सत्यवती क्या हुआ जी उससे कैदों की दो जिन तक घर में नहीं आएगा यह क्या कह रहे हैं आप वो क्यों नहीं आ सकता जो बोला वो करो यह क्या भाई साहब घर में शुप काम हो रहा है और आप इसे अंजर नहीं आने दे रहे हैं जब तक वो सामने होगा मेरे लिए कोई वीशुप काम करना संभव नहीं होगा जिन्दगी में आज तक कभी पुलिस टेशन का मून ही देखा था पर इसकी वज़े से जाना पड़ा बोल दो इसको दो दिन तक मेरी नजरों के सामने ना है ग्यों प्रोल्मा क्या है क्यों नहीं आसकता बताइए क्यों नहीं आसकता मेरा घर नहीं यह इंगा सक bumper दिए क्या क्यों मैं मानू आपकी बात बच्पन से इससे हमारे सब्सक्राइब बठाकर चले गए और आप लोग वहाँ हनिमून कपल की तरह आराम से अपनी जिम्दकी ची रहे हो और मैं यहां बिल्कुल पागल सा हो गया हूँ और सब इसको ही सपोर्ट करते हैं मो बंद रख अपना एक शब्द और नहीं बोलना चल निकल यहां से निकल जा अरे साथ जी लड़के वाले आ गए है क्या विश्णो कुछ बात करने के लिए बुलाया था ना मैं कुछ पूछ रहे हो बोलता क्यों नहीं समझ गया अब तक तो तूने उसे रुलाया अब वो जा रही है तो तू रो रा है है यहां बैटकर अके लिए रोने से कुछ नहीं होगा जिसके लिए अपने आशू बहार आया ना, उसके सामने जाके बहार। क्या रहे, तेरे घर में आज शादी होने वाली है ना, लेकिन क्या है की? मंगल सूत्र से शादी नहीं होती, शादी के लिए ना, तुलहन भी मौजूद होनी चाहिए और तुझे बताए कि, इस वक्त तुलहन कहां पर है? हे, क्या बक्वास कर रहा है तू? बक्वास नहीं, तस मिनिट के अंदर अगर तु नारियल की खान पर नहीं आया ना, इसको काट के टुकुडे-टुकुडे कर देंगे तेरी परिस्तिती में समझ गया तेरा दिमाग कुछ और बोल रहा है और दिल कुछ और बोल रहा है तेरे दिमाग में ये चल रहा है कि मैं किसी भी तरह जल्दी से इन दोनों की शादी करवा दूँ जो बच्चे बच्चपन से एक साथ रहे, उनके प्यार को समझ कर, उन दुनों को एक करदू ये दिल में चल रहा है देख, दिमाग और दिल, दोनों पास-पास होते हैं, लेकिन एक दूसरे को कभी देख नहीं पाते एक को जो अच्छा लगता है दूसरे को नहीं लेकिन जो दिल को अच्छा लगे वो काम करने से मन को शांती मिलती है शादी के लिए भी एक गंटा बाकी है तब तक अच्छे से सोच ले अरे वो बात नहीं है मैं तेरा दर्द समझता हूँ या लेकिन एक बात याद रखना जब युद्ध की शुरुआत होती है तो आर्या पार यही फैसला होता है बीच में कुछ नहीं होता तुम लोगों को मुझसे प्राप्लम है तो मुझसे लड़ो ना लेकिन तुम लोगों को एक बात समझ में नहीं आए अगर मुझसे इसकी शादी नहीं हो रहा है तो तुम लोगों से ज़ादा गुसा तो मुझे अपने पापा पर आ रहा है मारना है तो मुझे मारो उसे चु और तुमने मेरे सिर पर दाग दिया है दोनों को एक साथ ही मारूंगा अरे तुझे बदला लेना है तो एक पैकेट सिड़ेट जला कर मेरे सर पर बुझा दे मेरी बात मान उसकी एक गंटे में शादी है और मेरे पापा ये सब बरदाश्ट नहीं कर पाएंगे प्लीज विश मेरे बात सुन चली जाएंगे परशाद मत करो प्लीज अम्मो मेरी बात सुन चली जाएंगे अरफ भाउ में को एए तुझे एक बात सुवज़ में नहीं आती क्या नरकी को अधने में आचाएंगे हम चलो शादी का टाइम हो रहा है मुझे भी कहीं जाना है यह क्या बात हुई मैं इतने पैसे खर्च करके यहां पर आया हूं और तुम लोग अपना सेट्लमेंट करने में लगए गयों तेरी तो खर्चा करके आया इसको यहां लेकर क्यों आया अब बोल इसे की शादी कर ले पर लेखने भी शुच्ट अब बेटा जाओ बेटा जा यकर शादी कर लो नहीं तेकर यह ना कैसे मार रहा हुज जो पागा यह अने तो डराने के लिए ता तुम्हें क्या लगठा है मारना कोई इतना आसान काम है किया किसी को बोलोगी तो मार दूंगा अरे किसी को बोलो सब लोग तेरी रहा देख रहे होंगे तुम मेरी बात मान लो मुझे कहीं दूंगले चलो तुम बात मानेगी या नहीं अगर मेरी बात नहीं मानेगी तो सिर्फ हम दोनों खुश होंगे और बात मान लेगी तो हमारा पूरा परिवार खुश होगा सोच ले तुझे क्या करना है सेल्विव लेक्षी, सम्धिंग डिफरेंट हेलो, इधर आँ यह क्या है? फ्लेक्षी यह क्या है? सेल्फी अरे तुझे लड़का है वो यहाँ फ्लेक्षी में क्यो नहीं है? वाइ इस कैंड ओ डिफरेंट विट्मिन लव और मारेग्ष? मैं यह मामला सुझे के पूछ रहे हो अरे कैसी बात कर रहे हो मेरे घर पर आकर मुझसे पूछ रहे हो कौन हूं मैं दुले का बाप हूं भाई मैं इन से बात करता हूं तुम शांत रहना मैं समझा देता हूं ठीक है लेकिन फॉरन यह शादी रोक तो यह शादी आपके लिए ख़दरनाक है क्योंकि आगे चलके यह शादी हानी क्या रख साभित होगी और यह लड़की किसी और दो प्यार करती है मैं आपको सबूत दिखाता हूं यह सेलफी मैंने खुद कीची है और इन्हें बेस्ट लवर का अवार्ड भी दे चुका है आप देख रहे हैं ना दर असल में हुआ यह था फोटो में तो दिख रहा है कि यह दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं अरे बेवड़ा कहीं का इसे लगा कि दिखा देखा तो मैं विश्वास कर लूंगा शेखर जी ने उसे पाला पोसा है यह दोनों बचपन से ही एक साथ पले पड़े हैं इसलिए क्लोज फोटो खिच पालता है कोई समस्या नहीं हो सकती आप जैसे लोग ऐसा शक करेंगे तो कैसे चलेगा अमेरिका के कॉलेज में जहां मेरा बेटा पड़ता था महां क्या-क्या चलता है आपको उसके बारे में पता नहीं है अरे मुझे कोई बुला रहा है मुझे कैसे भी करके शादी होग यहां कुछ ना कुछ गडबड जरूर है अरे अमेरिका से पड़कर आया है इसलिए इतना चिपक कर फोटो खिचवाया है अमेरिका में ऐसा ही होता है तू चिंता मत कर मेरी बात चुन कोशिश करते रहना आप फुल सबोर्ट कर रहे हो ना मैं फुल बोतल पीके शादी जरूर रखूंगा एक बात और बुलो मैं आपको बेस्ट सबोर्टिंग अवार्ड जरूर दूगा ओके आप देखते रहो क्या करता हूं मुझे एक छोटी सी इंफोर्मेश है मेरे फून को देखो साब समझ में आजायागा तुमारे पास दारू है क्या दोनों एक दूसरे को पसंद करते ये बात मुझे नहीं पता अच्छा वो दूनों दूसरे को चाहते हैं यह तू कब से जानने की क्या वात है उन्हें बेस्ट लवर्स का अवाड में नहीं दिया है और मैं आपके हाथ जोडता हूँ इन दोनों को कैजे भी करके मिलाना है सार चाहिए तो आपको फुल वाट आप दोंगा सार सर अभी पार्टनर सपोर्टिंग रूल का अवाड दी दोंगा इन लवली कपल्स को मिलाना है सार ये बहुत अच्छे है सार बहुत प्यार करते है कुद्रे को बिल गया कुमाल आइडिया सार क्या क्माल आइडिया थी आपने ये क्या सार बेटी की जादी है तो खुश होना चाहिए आपको अच्छे मू लटका के क्यों खड़े हैं अरे मैं करूं तो क्या करूं मेरी बेटी को वह विश्णू बहुत पसंद है लेकिन दवाव में मैं उसकी साधी कहीं और कर रहा हूं अरे तो फिर बेटी जीसे पसंद करती है उसी साधी करवाओ ना अरे मैंने अपने दोस्त को समझाया कि आपका बेटा और मेरी बेटी दोनों एक ही साध पले बड़े और दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं लेकिन क्या मेरे दोस्त को ना पैसों पैसों की लालच है मैसा दाशी करेंगा जहां से ऊस Bruce यह इस लिए उसे बेटी उसके बेटे से बहुत करती हैना कुछ भी नहीं कर पार रह Co उसका बाप हो कहीं तो उसके शादी करनी है, इसलिए मैं मान गया, इसलिए दुख मीटाने के लिए अब दारू भी रहे है ना? सुनीए, सुनीए, क्या हुआ? वो वेदा कहीं नजर नहीं आ रही है, नजर नहीं आ रही है मतलब वो आपके बेटे के साथ भाग गई अरे तु कैसे बात कर रहा है, शेखर जी की लड़की है? आप और आपके शेखर, इनका बेटा उस लड़की से प्यार करता है, उससे शादी करेंगे तो दहस नहीं मिलेगा, इसलिए इन्हों ने हमें बेवकूप बनाया तो आगया बेटा, अखिर हुआ क्या था, इसे कहा लेकर चला गया था तू आटी इतना एमोशन क्रियेट करने की ज़रूरत नहीं, यह जिससे प्यार करती है, उसे मंड़प में लेकर आई है, और आप ऐसे नाटा कर रहे हैं, जैसे आपको कुछ पता ही नहीं, और इन्हों ने सब कुछ जानते हुए हमें बेवकूप बना दिया, और आप दिन रास श सुन बेटा, तुझे बता नहीं होगा, कि तुझे आखिर ले कहा गया था, बोल, तुझे मेरी कसम है बेटा, अगर भाग कर ही जाना होता, बोलने देना मुझे, अगर भाग कर जाना होता, तो जब अम्मू ने बोला था, तभी ये से भागा कर ले जा सकता था, लेकिन मेर अगर इसे लेकर जाना होता तो तूने जब चाटा मारा था तभी अम्मू को साथ में लेकर घर से जा सकता था ना अगर भागना होता तुम मेरे दोस्त को इस तरह ढखेंता नहीं हो अरे मेरी इज़द रखने के लिए शादी करवाना चाहरा है और मैं अपनी इज़द रखने के लिए ही ये शादी करवा रहा हूँ ये मेरी गल्ती है बड़ापन वो नहीं है जो मेरे सफेद कपड़े दिखकर लोग मुझे इज़द दे इसकी तरफ बड़ा दिल होना चाहिए क्यों बेटा इतना कुछ होने के बाद भी तुने मुझे कुछ क्यों नहीं बताया क्यों एक बात तो मेरी समझ में आगे कि आप लोग मेरी शादी इससे करवा देंगे अगर आप लोगों का फैम्ली ड्रावा हो गया हो तो पूरी फैम्ली के साथ एक सेल्फी ले लूँ गया है आखर में हम जिस कॉलेज में पढ़े थे वहीं जॉब लग गई लेकिन मेरी नहीं गुद मॉर्णिंग सर्राव क्यों रहे जब मैं बोल रहा था तो अच्छे से पढ़ाई कर लेता तो आज कॉलेज में नौकरी कर रहा होता ना सर क्या बात है चपल का कलर बदल गया सब को पता चल गया ची पापा खेती में दस लाग रुपे का मुनाफ़ हुआ है दो लाग खर्च हो गया और आठ लाग उन्हों ने आपको देने के लिए का आपके साथ पेग पेग मार रहा हूं और खाने के लिए माने जो मच्छी बनाई है वो भी लेकर आया हूं और इससे अच्छा हैपी मुमेंट और क्या हो सकता है विश्व विजेता सिकंदर भी इस तरह कभी खुश नहीं रहा होगा तो चल उठाए ग्लास